माली जी किसका पौधा है ये अंजीर का पौधा है जी आंध्रा परदेश की ये क्वाल्टी है देखू कितने सुंदर के लग रहे हैं ये डेड़ साल का पौधा हो गया ये जो आपको दिखाता हूं इसको हटे पंद्रे दिन में देखते रहें पते को ऐसे जो पुराने पत्ते हैं काड़ दें इस लेह नहीं काटेंगे तो ये दूसरे पत्ते को भी खराब कर देता है पहलों के भीच में इसमें देखो एक बुमारी लगती है फंगस की यह आपको दिखाते हैं यह जिखो जैसे यह छोटा फ़ल है यह खराब हो गया इसको काट गो और आगे इसके लिए तो इस पर हम कोई सपरे नहीं करेंगी कोई और जहरीली कोई दवाई इस पर हम देसी i aT alright golden on a और सुबा उना होजाते हं इस बीमारी से बसते और ईसमें देशिवालियं हम ढानते रहते हैं जैसे गोबर की खाद हो वेजे से यह देखो हम मिला रखने हैं यह देखो एक गोबर है और इसमें थोड़ी बेरेती है यह देखो ऐसे गुड़ा है और इसमें राख भी है यह देखो दाल के दिखा देते हैं आपको इसमें गुड़ाई किये गुड़ाई करके इसको डाल कि जितना होशके इसमें देशी दवाई ही डालो है थैस कि दूसरी शक्री के इस्तेमाल नकर ऊआकरी फ़ल यो है शेट के लिए अच्छा रहे हैं कि प्यूना डालके पानी भी डाल सकते हैं कि इसकूलमें जो बचे चाक से लिखते हैं उसको डाल दो और जो पानी डालते रहेंगे तो बड़ के लिए होता है कि उसमें कैल्सियुम जादे होता है और यह फंगस की वो नहीं लगती है जी जो पॉधे में कोई कमी आती है वो दूरदे को फ्रेश है फिस्टाइम यह दोको फाल से भरा हुआ है अंजीर सहत के लिए बहुत ही अच्छा चीज है जी और अंजीर खाने से पेट के बहुत सारी बिमारियों के लिए फैदा है और बोड़ी भी फेट रहती है अंजीर के जो देखो किसमें और भी फैदे हैं जिसको बेट कम करना है यह अंजीर को सूखने के बाद खाएं बोड़ी फिट रहेगी यह अंजीर सूखा खाने से बजन कम हो जाएगा बोड़ी फिट रहेगी यह बाग लच्छु बाबु बरेटा मांसा पंजाब यह उनका बाग है यह जे दोस्त मेरे यह वीडियो पसंद आई हो पिस वीडियो को लाइक जरूर करें चैनल को सब्सक्राइब करें नमस्कार नमस्कार जैमा तक्षा लड़ी था हो